तुरेश कुमार एक लगय है और आप देख रे हैं हिंदुस्तान यूज और टिप्स जो लोग ये कहते हैं कि गधों के कान नहीं होते उन्हें ये जान लेना चाहिए कि अगर गधों के कान नहीं होते तो पाकिस्तान बनता ही नहीं यही वजय है कि लटबाजी भारत चीन की होने वाली है तस्रीफ छुपाए पाकिस्तान घूम रहा है यह वही पूत्रा का पुत्र है जो बात बात में भारत को एटमी धोंस देता था मगर बाला कोट का तमाचा ऐसा पड़ा की यह मुल्क भूल गया की एटम बम जैसी कोई चीज भी होती है अब इसे एटम बम से ज़्यादा तैमंद की फिकर सता रही है क्योंकि पाकिस्तान के बुद्धी जीवियों ने कहा है कि अगर भारत चीन के भी संगर्ष हुआ तो पाकिस्तान के अलगोजे बजना तै है इसमें चोकाने वाली बात यही कही गई है कि इस संगर्स के आलात में पाकिस्तान अगर मुँपर हतेली भी चिपका लेगा तो तब भी उसे किशी बड़े अबले का सामना करना पड़ेगा दरसल पाकिस्तान को आज कोई चिंता सबसे ज़्यादा खाई जा रही है तो वे पियोके को लेकर है पाक ठिक टेक को लगता है कि भारत चीन के संगर्स में चाहिए पृष्थितिया कैसी भी रहे भारत उन पर कारवाई जरूर करेगा जो बड़ी बात इन बुद्धी जीवियोंने कई है वे और भी चकित कर देने वाली है भारत के हमले का पाकिस्तान तीन दिन से ज़्यादा जवाब नहीं दे सकेगा और पाकिस्तान इस युद्ध को बुरी तरह से हार जाएगा अगर पाकिस्तान हरा तो पियो के उन के पास रहेगा इसकी बिल्कुल भी उमीद ना करेगा गलप न्यूज के मुताबिक करोना से लगबग तबाव चुके पाकिस्तान में सीमित जंग तक लड़ने की कुवत नहीं बची है पाक फोज बितर खाने इतनी कमजोर है कि उसके पास दो दिन से ज़्यादा का गोला बारू तक नहीं है उसके पास इतना बजट भी नहीं है कि वे आपात काली निस्थिती में हतियार परचेज कर सके इससे भी बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान का तेल रिजोग भंडार जद्दकी पूर्ती नहीं कर पा रहा है ऐसे में भारत पाकिस्तान को ठोकने के लिए आ गया तो तेल इखटा करना उसके लिए एक बड़ी चुनोती बन जाएगी जबकि युद में तेल का रिजोग इस्टोक बड़ी भूमी का निबाता है इसका मतलब यह है कि भारत चीन की टेंशन के बीच गदों के कान बज उठे हैं पहले यह मदरसा मुल्क तैमंद लेरा कर और टोपी उचाल कर गदया नर्ते करते थे मगर भारत चीन के बीच युद की आठ ने इनके मदरसों में अडकंप मचा दिया है हालत यह है कि LAC की टेंशन पर इतनी चर्चा भारत की मीडिया में नहीं है जितनी की पाकिस्तान में हो रही है इमरान खान को सुजाव दिये जा रहे है कि वे पियोके को बचाने के लिए कोई ठोस कदम जरूर उठाए पर ये कदम तभी उठेंगे अगर कदमों में जान बाकी होगी सो अरब डाल के कर्ज से तस्रीब तनो भारी हो चुकी है ऐसे में वे जनता को भूख से बरने से बचाए या फिर पियोके के लिए पाक फोज को युद के लिए तैयार करे इमरान के सामने चुनोतियों के पाड़ खड़े हो गए है इसलिए दूसरे पाड़ को भारत भरो से ही छोड़ा जा रहा है जम्मू कस्मीर से लेकर पूर्वी लद्दाख तक भारत सेना का जमावणा देखकर पाक फोज के तिरपन काप रहे है इतनी बड़ी संख्या में इंडियान आर्मी की मुझूदगी आनायास नहीं है गाटी में बहुत से सिक्षन सस्थानों को खाली करा लियागा है अब ये इमारते सेना के हवाले हो चुकी है जान निरंतर फोजी बुटो की धमक गूंज रही है पाकिस्तान अपनी तरप की सीमा पर रहकर इंडियान आर्मी की गत्विद्यों पर नजर जरूर रख रहा है पर वेया आंकलन करने में पिछे है की भारत के मन्सुबे आखिर क्या है खास बात यह है की बाला कोट की घटना के बाद भी नियंतर रेखा पर भारत सेना इतनी बड़ी तादाद में नहीं आई थी पाक बीडिया की माने तो अकेले जम्मू कस्मीर से लगती एलोसी पर भारत के 80,000 जवान तैनात किये गए है सेना की इतनी बड़ी एक्टिविटी केवल आतकवाद को रोकने के लिए नहीं हो सकती यह यकीनान किसी बड़े लक्षे को ध्यान में रखकर किया गया है खास बात यह है की पाकिस्तानी से लोसी पर हमले के परिपेक्स में देख रहा है विशेशकर 18 अगस्त को गिर्गिट बास टिटान में होने वाले चुनाओ पर भी अब संकट के बादल खड़े हो गए है क्योंकि एलेसी के साथ एलोसी पर भी हाला तनाव पुरन बनते जा रहे है चुनाओ की तो बात छोड़ दीजे इस इलागे में पत्ता भी नहीं हिलने की उमीद है उदर भारत के इस एलान ने पाक फोज की चिंता बढ़ाई है जिसमें लद्दाक से इंडियन आर्मी की तैनाती बदिस्तु रखने की बात कई गई है इससे भी पाकिस्तान की घबराट बढ़ गई है क्योंकि दोलत बे गोल्डी तक इंडियन आर्मी की पहुँच के चलते उसके सिर पर खत्रा बैट चुका है यहां से कोरा कारम पास मातर 20 किलो मिटर की दूरी पर है यह जांचीन का सिज्ञ परांत अलग करता है वहीं चीन पाकार्थी गलियारे यानि सीपैक का हिस्सा भी है भरत इस इलाके से दोनों गुरु गुलाम पर निगा रख सकता है पूर्वी लद्दाक से पियोगे में किसी सैन्य अभ्यान का एक्षन जदा सटीक और रणनतिक लिया अस्यकारगर हो सकता है इसलिए भी पाकिस्तान की धड़कने हद से ज़्यादा बढ़ गई है अगर पाकिस्तान का थिंग टेक अपने मुल्क की कमजोरियों को लेकर आसंकित है तो उसमें कुछ भी गलत नहीं है पाकिस्तान की हालत युद करने लायक नहीं बची है युद के लिए पैसा चाहिए जो पाकिस्तान के खजाने में नहीं है उससे भी ज़्यादा जरूरी है कि देश का नेतब करने वाला नेता मजबूत हो पर इमरान खान जिस तरह चोरे लोंडो के सुल्तान साबित हुए है वे तैमंद बाजों के मस्तक को तो छोड़ दीजिए तस्रीप तक बचाने के काबिल नहीं है खुद मदर से पैदा इसको भी इसका यकीन नहीं रहा है पाकिस्तान में यह चर्च भी आम हो गई है कि अगर भारत चीन के भी संगर्स होता है तो पाकिस्तान उस्याच होता नहीं रह पाएगा भारत इस तनाव का फैदा उठाते हुए प्योके पर कोई न कोई एक्षन जरूर करेगा अब जरा उनकारणों को भी सुन लिजिए जो इन बुद्धी जीवियों ने गिनाए है भारत चीन के संगर्स में अमरीका समेत पस्चीमी देशों का कूदना तै है भारत ने प्योके को लेकर पिछले कुछ सालों में जो कूदनितिक बिशाते बिचाई है उसमें भारत यह बताने में कामियाब राय की चीन दुआरा बनाय जारा सीपैक अमरीका के हित में नहीं है चीन इस सीपैक का इस्तमाल रनितिक तोर पर कड़ सकता है खास तोर से गवादर पोर्ट पर पिपुल सिलिबरेशन आर्मी की मुझूदगी और चीन दुआरा यांक्या जारा बिल्डप अमरीका के लिए बड़ा खत्रा हो सकता है इसलिए अमरीका को सीपैक अपने लिए बड़ा जोखिम लगने लगा है दक्सिनी एसाई मामलों को एंडल करने वाली अमरीकी राजनाईक एलिस वेल सीपैक की खुलकर खिलापत कर चुकी है पाक थिंग टेक के मुताबिक भारत इसी मुद्दे को आधार बना कर सीपैक के बहाने गिरगिट बाल्टिस्टार मेंटरी कर सकता है क्योंकि सीपैक इसी इलाके से होकर गुजर रहा है जबकि भारत लगतर इसे अपना इस्सा बताता रहा है अमरीका के लिए भारत को पियो के पर हमले से रोकने का कोई उचित तबी नहीं है उल्टा अमरीका भी CPAC को द्वस्त करने के लिए भारत के साथ मिलकर हवाय अमले को अंजाम दे सकता है ये परतक्स तोर पर चीन को नुक्सान पहुचाने के संयूक्त परियास होंगे मगर प्रोक्स रूप से इसका खामयाज पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा उसकी पुंगी तो बजगी ही पियो के भी आथ से निकल जाएगा उपर से भारत की ताकतवर फोज और तीनों ही छेत्रों में पाक सेना से अमल भारते सेना से तक कर लेना उसके बूते की बात नहीं होगी इस तमाम गटना करम में चीन और उत्तर कोरिया को छोड़ कर किसी का सैयोग भी उनके साथ नहीं होगा कल जब इमरान खान ने बंगला देश की पीम से खसीना से 15 मिनट बात की तो उन्होंने कस्मीर का भी जिकर किया उन्होंने हसीना को काया कि भारत कस्मीर बाकरामक हो रहा है इससे पहले इमरान ने नेपाल के पीम चीनी धोती चाप ओली से भी बात करने का वक्त मांगा था इम्रान के तबले में मची है खलबली साबित करती है कि बार से बांग लगाने वाले पाकिस्तान को भीतर से अलान होने का खोप सता रहा है वे पडोशी देशों से चिकनी चुपडी बाते करके भारत के खिलापने एकसस बनाने की जुगत में है वैसे पाकिस्तान के साथ साथ बाकी प्रणोष्टी मुलकों को भी ये बात समझ में आ गई है कि प्रोक्स्त भारत सांती का आवरण पूरी तरह उतार चुका है अब ये वो भारत नहीं है जो सांती का फल मुप्त में वित्रान को बेताब रहता था उपर से दिखने वाले फल तभी तक सुमनित है जब तक उनको सही दरश्टी से देखा जा रहा है कूदरश्टी डाली तो उनका वी सबुन्दरमन तन से निकले विस्से भी ज़्यादा घातक है यही वज़े है कि नेपाली पीम ओली निमरान को ज़्यादा भाव नहीं दिया क्योंकि उनकी भारत के एक्शन से पहले ही चोत का चाद बना रही है जबकि सेख हसीना बकराईद की बधाई से ज़्यादा आगे नहीं पड़ पाई वैसे इमरान खान ने मुलागिरी का फंड़ा चलाने की कोशी से जरूर की पर बंगला देश पर यह कहीं पर भी लागू नहीं होता है क्योंकि इस मुल्कों मालूम है कि पाकिस्तान की जादितों का सिकार सबसे जादा वही बने है पाकिस्तान की मुसिबत यही है कि भारत की तरब से बड़ते दबाब का दुखड़ा वैर रोने के काबिल भी नहीं रहा है यूरोपन कंट्री से लेकर खाड़ी देश और अमरीका सबके सब भारत के चीन पर एक्षन का गुनगान कर रहे है चाइना की हालत यह है कि वे खुद दुनिया में ऐस परश्य हो गया है ऐसे में उसके लिए दुनिया के बंदरवाजे लागना एक बड़ी चुनोती है उपर से उस पर चाइना गुट का धबा भी लग चुका है इसने भी पाकिस्तान को दुनिया के निशाने पर लादिया है इससे भी खास बात यह है कि उसके पड़ोस में नरेंदर मोदी जैसा दबग और कुटनित का बानपंडित मौजूद है जिसके सामने अमिरान खान केवल पानी ही बर सकते है यानि पाकिस्तान की घेरबंदी केवल एलोसी पर नहीं की जा रही है बल्कि उसे कुटनितिक तोर पर भी घुटनों पर ला दिया है कहने वाले तो यह भी कहते हैं कि भारत में 2020 के अंतक पियोके वापसी की चर्चा कारण नहीं थी तरक सास्त्रियों ने पहले ही कयास लगाए थे कि भारत इस साल के आखिर में पाकिस्तान पर कोई बड़ा एक्शन कर सकता है मगर उन्हें संदे था कि पियोके में चीन के प्रोजेक्ट होने के चलते इसमें कोई पेच फश सकता है प्रन्तु कुद्रत ने जो चक्रव्यू चला उसमें करोणा मामारी भारत के लिए एक वर्दान साबित भी हुई है चीन का पत्ता इसी करोणा की वज़े से कटा है यानि पियोकी की वापसी का सबसे बड़ा रोडा अपने ही घर में लुड़ा करा है अब अगर उचला भी तो भारत उसके लिए भी कमर कश चुका है चीन बेसाक होतान एरबेस को सचाए या एलेसी पर 40,000 सैनिकों का जमावणा करे भारत से पारबाना उसके लिए आसान नहीं होगा हमारी व्य खबर भी सटीक साबी थुई है जिसमें हमने बताया था कि भारत ने अपनी परमाणू नीती में बदलाव करते हुए परमाणू मिसाईलों का मुँँ चीन की तरफ घुमा दिया है कल सामसे मीडिया उसे बड़े जोर सोर से दिखा रहा है जबकि हमने आपको दो दिन पहले ही खबर दिखा दी थी बहुत कुछ कर देगा बहुत कुछ का मतलब कुछ भी इसके साथ अनुमति दोस्तो जै जवान जै किसान जै हिंद बंदमात्रम